Welcome dear students, आज हम Kelvin Planck and Clausius statement के टॉपिक को कंप्लीट करने जा रहे हैं। And after completing this topic you will be able to recall the quality of energy. क्यों? क्योंकि Second Law of Thermodynamics में हम बोलते हैं कि जो Second Law है वो क्वालिटेटिव लॉ है, क्वालिटी ऑफ एनर्जी के बारे में पढ़ेंगे। And after that you will be able to recall the following statements of Second Law of Thermodynamics, that is, that is Kelvin Planck statement and Clausius statement. Kelvin साहब ने क्या बोला, Clausius साहब ने क्या बोला, ये सारी चीज़ें हम इसमें करने वाले हैं। किस तरीके से इनके बारे में पढ़ेंगे वो सारी चीज़ें। फिर उसके बाद हम, अ, पढ़ेंगे that is Perpetual Motion Machine 2। Perpetual Motion Machine of second kind ये क्या है, इसमें किस तरीके की बात हुई है और इसने क्या कहने की कोशिश की है और क्या इम्पॉसिबल चीज़ थी जिसको पॉसिबल किया है केल्विन प्लैंक साहब और Clausius साहब ने, तो इसको पढ़ने वाले हैं। एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मैं बात करूँ तो Second Law of Thermodynamics से काफ़ी सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। डिस्क्रिप्टिव हो या फिर न्यूमेरिकल क्वेश्चंस हो, आपके Kelvin Planck Statement और Clausius Statement से काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्यों? क्योंकि इसमें refrigeration of air conditioning means refrigeration और अ, आपका हीट पंप, इन दोनों से क्वेश्चंस काफ़ी पूछे जाते हैं। कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस से काफ़ी सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो ये सारे क्वेश्चंस आप लोगों के Second Law से ही एसोसिएट होते हैं, ठीक है। और डिस्क्रिप्टिव लेवल पे अगर मैं बात करूँ तो आप लोगों से थर्मल एनर्जी रिजर्वायर या फिर क्वालिटी के ऊपर या फिर एनर्जी क्वालिटेटिव, अ, एनर्जी या फिर स्टेटमेंट, इन सभी से काफ़ी क्वेश्चंस पूछे जाएँगे। अब बात कर लेते हैं हम डे टू डे लाइफ की। क्या डे टू डे लाइफ में आप Kelvin Planck Statement से बने हुए इंजन या फिर, अ, आपके डिवाइस या फिर Clausius Statement से बनी हुई डिवाइस का क्या आप यूज़ करते हो? तो जी हाँ, बिल्कुल यूज़ करते हैं। आप लोगों ने अपने घर में रेफ्रिजरेटर का यूज़ किया होगा, वो Second Law of Thermodynamics पे बेस्ड है। आप लोगों ने अपने घर में गीज़र का यूज़ किया होगा, वो भी Second Law of Thermodynamics में बेस्ड है। आप लोगों ने कोई भी, कोई भी एक कॉन्सेप्ट देखा है, फॉर एग्जांपल गर्म चाय है जो थोड़ी देर बाद ठंडी हो जाती है, क्यों? क्योंकि ये भी Second Law of Thermodynamics पर ही बेस्ड है, ठीक है। अब Second Law of Thermodynamics क्या कहता है, किस तरीके से आप इसको डिफाइन कर सकते हो और इसको डिफाइन करने के लिए दो स्टेटमेंट क्यों बनाए गए, इन सभी लोगों के बारे में हम अभी बात करने वाले हैं। तो चलिए आइए शुरू करते हैं हमारा सबसे पहला learning outcome, that is to recall the quality of energy. तो आइए बात करते हैं क्वालिटी ऑफ एनर्जी की। स्टूडेंट्स, हम लोगों ने एनर्जी के ऊपर काफ़ी सारी बातें की हैं, किस तरीके से हम लोग एनर्जी को समझ रहे हैं, किस तरीके से हम एनर्जी को अच्छे से समझ करके उसमें देख रहे हैं कि क्या अवेलेबल एनर्जी है, क्या हाई ग्रेड एनर्जी, क्या लो ग्रेड एनर्जी है। जब हम लोगों ने वर्क का क्लासिफिकेशन किया था तब मैंने आप लोगों को थोड़ा सा एग्जाम्पल दिया था हाई ग्रेड एनर्जी का। अभी मैं आप लोगों को सारे एग्जाम्पल्स देता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले हेडिंग डालिएगा, that is quality of energy या फिर एनर्जी। सबसे पहले लिख लीजिए क्वालिटी ऑफ एनर्जी और इसी में ही आप एक सब हेडिंग डालिएगा। सब हेडिंग क्या, बस इसी तरीके से लिख लीजिएगा जैसे मैं लिख रहा हूँ, दैट इज एनर्जी।
Ability to do work, ability to perform changes and blah blah blah, वो सारी चीज़ें आपको पता है, मैं उसके बारे में कुछ बात नहीं करने वाला हूँ क्योंकि इन सब के बारे में हम पहले बात कर चुके हैं। अभी जो हम बात करेंगे हम नेक्स्ट लेवल पे बात करेंगे और नेक्स्ट लेवल पे मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ कि जो एनर्जी है उसको हम किस तरीके से डिफाइन कर सकते हैं। एनर्जी को हम दो तरीके से डिफाइन कर सकते हैं, एक बोल सकते हैं हम हाई ग्रेड एनर्जी के बारे में और एक बोल सकते हैं हम लो ग्रेड एनर्जी के बारे में। तो सबसे पहले लिख लीजिएगा that is high grade energy, high grade energy, ठीक है। और जो दूसरी एनर्जी है उसे हम बोलते हैं low grade energy. Low grade क्यों बोलते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा और हाई ग्रेड क्यों बोलते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा। हाई ग्रेड एनर्जी, इसका जो सबसे बड़ा एग्जाम्पल है लो ग्रेड और हाई ग्रेड का वो है कॉन्सेप्ट ऑफ इंटरनल एनर्जी का, कि इंटरनल एनर्जी से आपने क्या समझा था। मैंने आप लोगों को एक चीज़ बताई थी कि क्या आप वर्क को हंड्रेड परसेंट हीट में कन्वर्ट कर सकते हो। अगर आपके पास सौ रुपए हैं तो क्या आप सौ रुपए से पूरा सामान ला सकते हो? बिल्कुल हाँ ला सकते हैं, लेकिन क्या आप उसी सामान को वापस से बेच करके सौ रुपए वापस ले सकते हो? नहीं। क्यों? उसकी वैल्यू कुछ डिप्रिशिएट हो जाती है, वो वापस से सौ रुपए में नहीं बिकेगा। फॉर एग्जांपल आपने कोई एक कार खरीदी, मान लिया आपने टेन लैक्स की वो कार खरीदी है, ठीक है। आप टेन लैक्स की कार खरीद के आए और आप घर लेकर के आए और घर में आपने बोला कि नहीं इसको पसंद नहीं है और पंद्रह दिन बाद आप उसे सेल आउट करना चाहते हो। तो पंद्रह दिन बाद जब आप उसे सेल आउट करना चाहते हो तो क्या वो कार टेन लैक्स की जाएगी? नहीं, हो सकता है नाइन नाइन्टी की चली जाए, नाइन लाख फिफ्टी थाउजेंड की चली जाए, लेकिन टेन लैक्स की कभी नहीं जाएगी। सेम चीज़ होती है आपकी लो ग्रेड एनर्जी के साथ। तो मतलब अगर आप बोलो तो जो पैसे आपने दिए that is high grade energy, आपने टेन लैक्स दिया आपको टेन लैक्स का सामान मिल गया, लेकिन अगर आपके पास जो सामान है that is low grade energy, तो क्या आप उससे वापस से हाई ग्रेड बना सकते हैं? नहीं बना सकते। मतलब अगर आपके पास वर्क है तो वर्क से हीट तो बन जाएगी, लेकिन हीट से वर्क नहीं बन पाता है। ये चीज़ आपके दिमाग में होनी चाहिए, ठीक है। तो अगर हाई ग्रेड एनर्जी का आपको एग्जाम्पल चाहिए तो सबसे पहला एग्जाम्पल आपके पास क्या है? वर्क। वर्क, ठीक है। अब वर्क किससे एसोसिएट होता है अगर आप लोग देखो, that is force into displacement. तो वर्क को हम किस तरीके से बोल सकते हैं? That is force. अब ये फोर्स क्या है? ये भी तो हाई ग्रेड एनर्जी है, इसका भी तो आप हाई ग्रेड एनर्जी की तरीके से ही यूज करते हो, सो इट्स ओके, हम वर्क को भी बोल सकते हैं। फिर उसके बाद हम बोल सकते हैं हम्म, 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 kinetic energy, kinetic energy, kinetic energy is a high grade energy, ठीक है। फिर आप बात कर सकते हो पोटेंशियल एनर्जी की, पोटेंशियल एनर्जी। अब ये जो मैंने पोटेंशियल एनर्जी लिखा है ये भी आपकी हाई ग्रेड एनर्जी में ही आती है, ठीक है। अब देखो इसके बाद एक चीज़ और है जो चीज़ आपको समझनी है, वर्क बोल लो, काइनेटिक एनर्जी बोल लो, पोटेंशियल एनर्जी बोल लो, या फिर आपके पास अवेलेबल एनर्जी, अवेलेबल, अच्छा अवेलेबल के बारे में, अवेलेबल और अनअवेलेबल एनर्जी के बारे में अभी आपको थोड़ा सा बताता हूँ, ठीक है। इसके पहले जो एक एनर्जी जो हम लोगों ने नहीं लिखी है वो एनर्जी हमने पहले बात की थी, दैट इज इलेक्ट्रिकल एनर्जी, ठीक है। ये जो मैंने आपको एग्जांपल्स दिए that is the example of high grade energy. किस तरीके से आप हाई ग्रेड एनर्जी का यूज करके आप इसमें अपना हंड्रेड परसेंट वर्क का हंड्रेड परसेंट हीट ले सकते हो या फिर हंड्रेड परसेंट आउटपुट यूज मतलब, अ, अटेन कर सकते हो। बट अगर मैं लो ग्रेड एनर्जी की बात करूँ तो लो ग्रेड एनर्जी में जो एक एनर्जी आती है उस एनर्जी का नाम है, ये चीज़ समझ में आई कि लो ग्रेड एनर्जी कौन सी एनर्जी होती है, हीट एनर्जी। तो अब क्वालिटी ऑफ एनर्जी की अगर मैं बात करूँ तो आपसे बोलूं कि आपके पास हीट एनर्जी है और पोटेंशियल एनर्जी है तो कौन सी एनर्जी ज़्यादा अच्छी होगी? तो आप बोलोगे सर हाई ग्रेड एनर्जी का एग्जांपल है पोटेंशियल एनर्जी, इसलिए पोटेंशियल एनर्जी ज़्यादा अच्छी होगी as compare to heat energy. मतलब यह चीज़ आपको कैसे पता चली? ये चीज़ आपको पता चली जब आपको पता चला कि इनका ग्रेड क्या है, लो ग्रेड है, हाई ग्रेड है, ठीक है। अब समझिए, बात करते हैं हम अवेलेबल एनर्जी की। अवेलेबल एनर्जी का मतलब क्या है? अगर आपने एक अपने दिमाग में एक एम बनाया कि मुझे चौबीस घंटे में से पंद्रह घंटे पढ़ाई करनी है, आज मैं पंद्रह घंटे पढ़ सकता हूँ, इतनी हिम्मत, इतनी क्षमता, इतनी कैपेसिटी मेरे अंदर है, हमने कहा ठीक है। अब आपका दिन सुबह से लेकर के रात तक का शुरू हुआ और ख़त्म हुआ, और उसके बाद आपने देखा कि आपने जो अपनी पंद्रह घंटे की कैपेसिटी थी, पंद्रह घंटे जो आपने पढ़ने का एम बनाया था, उसमें से आपने कितने घंटे अचीव किए? आपने सात से आठ घंटे ही अचीव किए। और अगर आपने सात से आठ घंटे अचीव किए तो एक बात आप लोगों के दिमाग में फिर से आ गई होगी कि सर जो आठ घंटे अचीव हुए हैं एक्चुअली वही तो अवेलेबल है मेरे पास, वही आठ घंटे ही अवेलेबल थे, बाकी सब तो अनअवेलेबल एनर्जी में चला गया, बाकी सब तो मेरे लिए वेस्ट हो गया, बाकी सब तो अनअवेलेबल हो गया। तो स्टूडेंट्स जो भी आपका मैक्सिमम यूजफुल वर्क दे energy, that is available energy. समझ में आया क्या कहा? मैक्सिमम यूजफुल वर्क, यूजफुल को मैं क्यों एम्फेसिस कर रहा हूं, क्योंकि यूजफुल अगर आप नहीं बोलोगे तो आपका आंसर गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि मैक्सिमम एनर्जी तो आपके पास पंद्रह घंटे की थी, लेकिन आपने यूज कितना किया? सिर्फ सात से आठ घंटे। तो मैक्सिमम यूजफुल आपका क्या हुआ? सात से आठ घंटे। और अगर सात से आठ घंटे हुआ तो वही आपकी अवेलेबल एनर्जी होगी, ना कि पंद्रह घंटा। पंद्रह घंटे तो आपके मैक्सिमम वर्क थे, लेकिन यूजफुल सिर्फ आठ घंटा है, ठीक है। तो अगर हाई ग्रेड एनर्जी से कुछ भी एसोसिएट होगा तो वो सिर्फ और सिर्फ अवेलेबल एनर्जी एसोसिएट होती है, ठीक है। तो याद रखिएगा, यहाँ पर लिख लीजिएगा, मैं अवेलेबल एनर्जी के बारे में और बताऊंगा, बट अभी थोड़ा सा इतना याद रखिए। अवेलेबल एनर्जी यहाँ से आएगी ओनली।
अच्छा अब एक बात बताओ, हीट से बताओ, क्या हीट में अवेलेबल एनर्जी होगी? मैंने कहा हाई ग्रेड एनर्जी है, उसमें आप कन्वर्ट कर सकते हो तो मिल सकती है। क्या हीट में अवेलेबल एनर्जी होगी? बिल्कुल होगी, यहाँ पर अवेलेबल एनर्जी भी होगी, अवेलेबल एनर्जी। अब देखो ये जो मैंने अवेलेबल एनर्जी के बारे में बताया है, ये एनर्जी आपको दोनों जगह मिल रही है, बट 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 क्या यहाँ पर हीट एनर्जी से हंड्रेड परसेंट अवेलेबल एनर्जी मिल सकती है? नहीं नहीं, यहाँ पर हीट लॉस होगी ही होगी, इसलिए यहाँ पर क्या मिलता है, अनअवेलेबल एनर्जी भी मिल जाती है। लेकिन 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 क्या हाई ग्रेड एनर्जी में अनअवेलेबल एनर्जी आ सकती है? नहीं, कभी नहीं आ सकती, कभी भी नहीं आ सकती, क्योंकि हाई ग्रेड एनर्जी एक ऐसी एनर्जी है जो पूरी की पूरी यूज हो सकती है। मतलब आप एक ऐसे स्टूडेंट हो, आपने पंद्रह घंटे का एम बनाया तो पंद्रह घंटे आप पूरा पढ़ सकते हो, मतलब आपके अंदर हाई ग्रेड एनर्जी है। और अगर उनमें से आपने थोड़ा सा भी लूज कर दिया, पंद्रह से मतलब चौदह भी कर दिया या फिर तेरह घंटे भी कर दिए, तो मतलब अनअवेलेबिलिटी थोड़ी सी आ गई है, मतलब आप लो ग्रेड एनर्जी की तरफ बढ़ चुके हो, समझ रहे हो। तो हमें क्या रहना है, हमें हाई ग्रेड एनर्जी की तरफ रहना है, हमें अपना पूरा टाइम यूटिलाइज करना है, हमें हंड्रेड परसेंट आउटपुट देना है। तो हंड्रेड परसेंट आउटपुट देने वाला अवेलेबल एनर्जी सिर्फ और सिर्फ, और जो हंड्रेड परसेंट आउटपुट ना दे वो अनअवेलेबल एनर्जी पे भी आ जाता है। ठीक है, ये बात समझ में आई। अब देखिए इसमें मैं आपको कहानी नहीं दिखाने वाला कि energy associated with work, force, kinetic energy, kinetic potential energy, electrical energy और available energy is known as a high grade energy. ये सारी चीज़ें आपको पता है। यही सारी चीज़ें ना लिखने के लिए या फिर इतना करने के लिए मैंने आपको ये डायग्राम बताया, और इसके क्वेश्चंस आप लोगों से ऐसे नहीं पूछे जाएंगे कि what is high grade energy, but हाँ ये आपको पता होना चाहिए कि हाई ग्रेड एनर्जी क्या है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आप लोगों से बन सकते हैं, बट कुछ स्टेटमेंट है उनके बारे में बता सकता हूँ। अच्छा, अनअवेलेबल एनर्जी के बारे में थोड़ा सा और जान लेते हैं। एक ऐसी एनर्जी, एक ऐसी एनर्जी जो अनअवेलेबल है, मतलब जिसका आप यूज नहीं कर सकते हो, उसी अनअवेलेबल एनर्जी से, इसी अनअवेलेबल एनर्जी से कोई एक चीज एसोसिएट होती है, उसे हम बोलते हैं एंट्रोपी। क्या बोलते हैं? एंट्रोपी। क्या वर्ड है, कैसे आया, कहाँ से आया, कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, कोई घबराने की बात नहीं है, वो सारी चीज़ें हम बाद में बात कर लेंगे। लेकिन आपको बस एक चीज़ अभी बता रहा हूँ, that is unavailable energy से क्या एसोसिएट होता है, एंट्रोपी। तो लिख लीजिएगा, entropy is associated by unavailable unavailable energy. तो आप लोगों में से किसी एक स्टूडेंट ने मुझसे यही पूछ लिया होगा कि क्या सर, सर एक बात बता दीजिए, क्या एंट्रोपी जो आपने वर्ड लिया है इस वर्ड के बारे में मुझे नहीं पता, लेकिन क्या ये वर्ड आपका हाई ग्रेड एनर्जी से भी एसोसिएट हो सकता है? मैंने कहा बिल्कुल नहीं, बिल्कुल भी नहीं। जिस जगह पे अनअवेलेबिलिटी आएगी उसी जगह पे एंट्रोपी आएगी। इवन आप इस तरीके से कह सकते हो, देखो अवेलेबल एनर्जी को मैंने ई लिखा था, Available energy that is A E, तो अनअवेलेबल एनर्जी को मैं यू ए ई लिख दूं, अब यू ए ई मत समझ लेना, ठीक है, आप क्या समझोगे अनअवेलेबल एनर्जी, तो यहां पर लिख लेना unavailable energy is directly proportional to entropy. जितनी ज़्यादा एंट्रोपी या फिर जितनी ज़्यादा अनअवेलेबल एनर्जी उतनी ज़्यादा एंट्रोपी होगी, ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। अब एंट्रोपी क्या है आप ये समझ लीजिए, रैंडमनेस ऑफ द मॉलिक्यूल अभी के लिए, लेकिन एंट्रोपी के बारे में बहुत बढ़िया सा, बहुत बढ़िया सा लेक्चर दूंगा आप लोगों को, सब कुछ समझ में आ जाएगा और अच्छे अच्छे डेफिनेशंस आप लोगों के लिए लेकर के आऊँगा, ठीक है। बट उसके पहले ये समझिए कि अनअवेलेबल एनर्जी से क्या होता है, एंट्रोपी एसोसिएट होती है। एंट्रोपी क्या है उसके बारे में अभी हम समझेंगे। कुछ लाइन्स हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट लाइंस हैं जिनके बारे में कई बार क्वेश्चन डायरेक्टली पूछ लेता है, तो अगर डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ रहा है तो उसको आप किस तरीके से लिखोगे या फिर उससे आप क्या-क्या चीज़ें समझ सकते हो वो चीज़ें लिख लेते हैं, फिर उसके बाद अपन आगे बढ़ते हैं। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। That is entropy associated with, समझ गए, that is entropy associated with high grade energy is zero. कभी भी ये मत बोल देना कि वर्क की वजह से कभी एंट्रोपी आती है, कभी ये मत बोल देना काइनेटिक एनर्जी की वजह से भी एंट्रोपी आ सकती है या पोटेंशियल एनर्जी की वजह से एंट्रोपी आ सकती है। नहीं नहीं नहीं, हाई ग्रेड एनर्जी की वजह से कभी एंट्रोपी आ ही नहीं सकती, ठीक है, ये चीज़ हमेशा याद रखना। फिर एक चीज़, heat is associated with, heat is associated with temperature. और टेम्परेचर क्या है, टेम्परेचर एक तरीके से देखा जाए तो रैंडमनेस ऑफ द मॉलिक्यूल ये तो बता रहा है जो आप एंट्रोपी के बारे में पढ़ते हो, ठीक है। तो आप टेम्परेचर को भी बोल सकते हो, एंट्रोपी के बारे में तो आप बता ही सकते हो, entropy is the randomness of the molecule. अभी लिख, अगर टेम्परेचर ज़्यादा है तो रैंडमनेस ज़्यादा होगी, अगर टेम्परेचर कम है तो रैंडमनेस कम होगी। तो यही चीज़ आप इसमें भी लिख सकते हो that temperature, temperature tell us the randomness of, temperature tells us the randomness of unit molecule, ठीक है। तो एक चीज आप लोग आपके दिमाग में बहुत अच्छे से बैठा करके रखिएगा, कहीं ना कहीं मैं एंट्रोपी को टेम्परेचर से एसोसिएट करने की कोशिश कर रहा हूँ, कहीं ना कहीं मैं एंट्रोपी को हीट से एसोसिएट करने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि heat is associated with temperature, ठीक है। तो ये चीज़ थोड़ा सा दिमाग में रखिएगा, क्योंकि जब हम एंट्रोपी करेंगे तो हमें इससे बहुत मदद मिलने वाली है। थोड़ी थोड़ी चीज़ें हैं जो हम अभी सीख रहे हैं क्वालिटी ऑफ एनर्जी के अंदर, और उसको ही आगे लेकर के चलेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद थोड़ा सा लिख लीजिएगा that thermal energy at higher temperature has higher significance.
as compare to the to the same amount of thermal energy, same, ठीक है। समझिए कहने का मतलब क्या है। कहने का मतलब ये है कि thermal energy at higher temperature has higher significance as compare to the same amount of the thermal energy at lower temperature. मतलब आप समझ रहे हो, एक ही अमाउंट है, एक ही अमाउंट है। फॉर एग्जांपल हमने मान लिया कि थर्मल एनर्जी का जो अमाउंट है वो है 100 किलो जूल। 100 किलो जूल का आपका जो मतलब अमाउंट है वो अगर आपको 1000 डिग्री केल्विन पे भी सेम मिले और अगर आपको 500 डिग्री केल्विन में भी मिले तो किसमें ज़्यादा सिग्निफिकेंस होगा, कौन सा ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, कौन सा ज़्यादा इफेक्टिव होगा। तो आप ये समझिए कि 100 किलो जूल की जो एनर्जी है वो अगर 100 की जगह 1000 केल्विन पे मिले, 500 पे नहीं, 1000 केल्विन पे मिले तो आपको ज़्यादा इफेक्टिव मिलेगा। मतलब आप एक तरीके से ऐसे बोल सकते हो, आपको मैं बता ही देता हूँ, दैट इज 100 किलो जूल की ये थर्मल एनर्जी यहाँ पर भी है, 100 किलो जूल थर्मल एनर्जी यहाँ पर भी है, ठीक है। अब ये जो दोनों हैं ये टेम्परेचर से एसोसिएट हो रहे हैं। हमने मान लिया एक का टेम्परेचर है 1000 डिग्री केल्विन और एक का टेम्परेचर है 500 डिग्री, ठीक है। यहाँ पे लिख लेना मोर सिग्निफिकेंस और यहाँ पे लिख लेना लेस सिग्निफिकेंस। समझ में आया ये चीज़ क्या थी? अब एक तरीके से आप उसको और भी अच्छे समझ सकते हो। ठंडियों का टाइम और गर्मियों का टाइम आपको याद है, बिल्कुल याद होगा। उस जो आपका सन है वो सेम एनर्जी दे रहा है, समझ रहे हो? जो आपका सन है वो सेम एनर्जी देता है, मीन्स उसकी एनर्जी ऐसा नहीं कि घटती बढ़ती रहती है, वो कंटिन्यूअस उतनी ही एनर्जी दे रहा है। लेकिन जब गर्मियों का टाइम आता है तो वो जो एनर्जी है, वो जो धूप आपको मिल रही है, वो जो सनलाइट आपको मिल रही है, उससे टेम्परेचर बहुत ज़्यादा गर्म हो चुका होता है और उस समय वो जो धूप है वो आपको अच्छी नहीं लगती, वो आपको वो आपको परेशान करती है, वो आपको मीन्स इचिंग टाइप की होने लग जाती है। क्यों? क्योंकि वो टेम्परेचर ज़्यादा है उस समय, गर्मियों का टाइम है, हायर टेम्परेचर है, सेम अमाउंट ऑफ एनर्जी आ रही है तो उसका इफेक्ट ज़्यादा है। और अगर देखा जाए ठंडियों के टाइम में, तो ठंडियों के टाइम में टेम्परेचर बहुत कम होता है, है ना, ठंड तभी तो लगती है। मान लिया हमने टेम्परेचर बहुत कम है और लेकिन अमाउंट ऑफ एनर्जी जो सन से आ रही है वो तो उतनी आ रही है, वो तो सेम एनर्जी आ रही है, लेकिन उस समय आप धूप को अच्छा लेते हो, उस समय आपको सनलाइट बेटर लगती है, उस समय आप सनलाइट यूज़ कर सकते हो, इवन आप सनलाइट में एक घंटे भी बैठ सकते हो। बट गर्मियों में आप सनलाइट में एक घंटे भी नहीं बैठ सकते। क्यों? एनर्जी तो सेम है बट फर्क किसका आया है? टेम्परेचर का।
कहीं पर टेम्परेचर ज़्यादा है, कहीं पर टेम्परेचर कम है। अगर टेम्परेचर कम है तो वहाँ पर जो एनर्जी है उसका सिग्निफिकेंस कम हो जाएगा, और जहाँ पर टेम्परेचर ज़्यादा है वहाँ पर एनर्जी का सिग्निफिकेंस ज़्यादा हो जाएगा। कहने का मतलब ये था इस वाली सेंटेंस का। ये चीज़ आपको समझना ज़रूरी है क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आपका डिस्क्रिप्टिव पेपर में इसी कॉन्सेप्ट से आंसर आ जाता है, इसी कॉन्सेप्ट से आपको क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। एक्चुअली क्वेश्चन में आंसर आपके दो ही आते हैं, समझ रहे हो, टेम्परेचर दोनों निकल के आता है और पूछा जाता है more significant energy will be. अगर आपको ये कॉन्सेप्ट नहीं पता है तो आप लगा करके आ जाओगे ये वाला कि सर 500 में मुझे 1000 किलो जूल मिल रहा है, कितना अच्छा है, लेकिन ये लेस सिग्निफिकेंट होता है, ठीक है, इसको याद रखिएगा। अगला स्टेटमेंट लिखते हैं। जी, अभी हमने Second Law के बारे में बात नहीं की, अभी हम आ, बात कर रहे हैं सिर्फ एनर्जी की, लेकिन एनर्जी में हम सिर्फ बात कर रहे हैं क्वालिटी की। तो जो हमारा Second Law आएगा वो किस पे आएगा, क्वालिटी पे आएगा। 10 या फिर लिख सकते हैं that's why, that's why second law of TMD, that is thermodynamics, is also called as qualitative. ठीक है, तो ये चीज़ आप लोगों के समझ में आ गई कि Second Law of Thermodynamics को आप क्वालिटेटिव लॉ क्यों कहते हो। तो अब यहाँ पर आप एक स्टेटमेंट ये भी लिख सकते हो कि first law of thermodynamics is associated with the quantity, that's why it is known as quantitative law, and second law of thermodynamics is associated with quality, that is why it is known as qualitative law. ठीक है, अब देखो इसका एक एग्जाम्पल और दे सकता हूँ मैं, इसका एग्जाम्पल और दे सकता हूँ, आप लोगों के दिमाग में भी आ जाएगा कि किस तरीके से क्या है। सी, आप लोग एक बात समझना, जो नदी है, ठीक है, एक रिवर है जो पहाड़ों से नीचे आ रही है, ठीक है, पहाड़ों से आ रही है, आ रही है, आ रही है। अब वो किस डायरेक्शन में जा रही है इसके बारे में हमें नहीं पता। हम नदी के किनारे खड़े हुए हैं, कहानी को सुनना, इमेजिन करना और बताना। नदी कितनी पतली है, रिवर कितनी पतली है, कितनी मोटी है, इसके बारे में कौन सा लॉ बताएगा? इसके बारे में लॉ बताएगा फर्स्ट लॉ कि अगर पतली है मतलब क्वांटिटी कम जा रही होगी, वाटर का क्वांटिटी कम होगा, और अगर नदी मोटी है तो मतलब क्वांटिटी ज़्यादा जा रही होगी, ब्रॉड है या फिर थिन है, नैरो है, ठीक है। इसमें क्या होगा, आपका फर्स्ट लॉ लग जाएगा। अब बात करते हैं कि डायरेक्शन, नदी किस तरीके से जा रही है, आपके फ्लोर से या फिर आपकी ज़मीन से आप पहाड़ों में ऊपर चढ़ के जा रही है या फिर ऊपर से नीचे आ रही है। सीधी सीधी बात है, आप कहोगे सर ऊपर से नीचे आ रही है, तो जब हम डायरेक्शन की बात करेंगे तो हम Second Law को लेकर के आ जाएँगे कि एनर्जी हाई ग्रेड एनर्जी से लो ग्रेड एनर्जी तक जाती है, दैट इज आपकी Second Law of Thermodynamics. और जब हम बात करते हैं कि इतनी एनर्जी यहाँ ट्रांसफर हो गई, इस अमाउंट की एनर्जी यहाँ ट्रांसफर हो गई, तब हम क्या बात कर लेते हैं, तब हम बात कर लेते हैं अमाउंट की, तब हम बात कर लेते हैं क्वांटिटी की, और तब हम बात कर लेते हैं quantitative law, that is first law of thermodynamics. तो आपको ये बात समझ में आ गई कि कहाँ पर क्वांटिटेटिव लॉ लगाना है, कहाँ पर क्वालिटेटिव लॉ लगाना है। बस यही दो चीजें हैं जो आपके दिमाग में होनी, ठीक है। First law of thermodynamics is called as quantitative law.
Quality of energy मतलब आपका सिर्फ और सिर्फ ये क्वांटिटेटिव लॉ में आएगा, ठीक है। अब देखिए ये बात हमने कर ली एनर्जी के बारे में। अब यहाँ पर हमें अगर Second Law of Thermodynamics के स्टेटमेंट्स या Second Law of Thermodynamics को सीखना है, उसके लिए हमें बात करनी पड़ेगी थर्मल एनर्जी रिजर्वायर्स की, जहाँ पर हम बोलेंगे थर्मल एनर्जी रिजर्वायर का मतलब क्या होता है, जो किसी भी एनर्जी को समेट करके रखे। जैसे हम बोलते हैं water reservoir that is dam, इसी तरीके से थर्मल एनर्जी रिजर्वायर जैसे जो भी एक ऐसी जगह जहाँ पर आप थर्मल एनर्जी को रिजर्व करके रख सको, जहाँ पर उसका टेम्परेचर चेंज ना हो, जहाँ पर वो कंटिन्यूअस हीट दे सके या फिर कंटिन्यूअस हीट ले सके विदाउट चेंजिंग इट्स टेम्परेचर, तब आप बोलते हो उसे थर्मल एनर्जी रिजर्वायर के बारे में। तो चलिए आइए थोड़ी सी हेडिंग लिखते हैं और उसमें देखते हैं कि किस तरीके से आप इसे समझोगे। इसे हम टी ई आर भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? थोड़ा सा लिखते हैं फिर उसके बाद, थोड़ा सा समझते हैं फिर उसके बाद मैं लिखा दूंगा। सी, आपने सन को देखा है? हाँ, सन मतलब बच्चा नहीं, सन मतलब सूरज। जब हमने सूरज को देखा, जब हमने सन को देखा तो हमने कहा कि अगर आप देखो कि वो कंटिन्यूअस हीट प्रोड्यूस कर रहा है, कंटिन्यूअस हीट प्रोड्यूस कर रहा है, सेम अमाउंट की हीट प्रोड्यूस कर रहा है, और क्या उसका टेम्परेचर कम हो रहा है? नहीं, उसका टेम्परेचर कम हो ही नहीं रहा है, वो कंटिन्यू हीट प्रोड्यूस कर रहा है, कर रहा है, कर रहा है। तो ये जो सन है जो हीट प्रोड्यूस कर रहा है, वो हीट, वो हीट अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं से आ रही है, समझ रहे हो, मतलब सन से आ रही है। तो क्या सन को मिल भी रही है? नहीं। सन ऐसी चीज है, सन एक ऐसा एलिमेंट है, सन एक ऐसा सब्सटेंस बोल लो क्योंकि हीलियम से बना हुआ है, कि वो एक ऐसा स्टार है जो कंटिन्यूअस हीट दे रहा है, दे रहा है, दे रहा है। मतलब सोचो उसके पास कितनी सारी हीट होगी कि वो हीट देता जा रहा है लेकिन उसकी हीट खत्म ही नहीं हो रही। सेम चीज होती है आपकी रिजर्वायर के साथ। रिजर्वायर्स में हम बोलते हैं एक रिजर्वायर है जिसका नाम है सोर्स। सोर्स सोर्स एक ऐसा रिजर्वायर है, एक एनर्जी का एक ऐसा रिजर्वायर है जो कंटिन्यूअस हीट प्रोड्यूस कर सकता है, हमेशा दे सकता है, एक साल, दो साल, दस साल, दस करोड़ साल तक हमेशा आपको हीट देगा विदाउट चेंजिंग इट्स टेम्परेचर। और हीट देने से इसके साथ ऐसा नहीं होगा कि इसकी हीट कम हो जाएगी, नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। इसके पास इनफाइनाइट एनर्जी है, इनफाइनाइट थर्मल एनर्जी है जिसका ये यूज कर सकता है, हीट दे सकता है और इसका टेम्परेचर कभी कम नहीं होगा। मतलब यहाँ पर ये क्या होगा, कंटिन्यू हीट ट्रांसफर लिख लो, continue heat transfer, heat release लिख लो।
Continue heat release but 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 no change in temperature. आप समझो, जब मैंने बोला कि कंटिन्यूस हीट तो रिलीज कर रहा है लेकिन टेम्परेचर का चेंज नहीं हो रहा, तो हीट कहाँ जा रही होगी? हीट क्या तो इंजन ले ले ली। अब इंजन पूरी की पूरी हीट लेकर के तो काम कर नहीं सकता ना। हीट ऐसा हो सकता है कि आप हीट दे रहे हो और उससे पूरा का पूरा वर्क मिल जाए? नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि यही बात तो हमने बात की थी पहले कि भाई साहब कहीं ना कहीं एक अनअवेलेबल एनर्जी आ ही जाती है, क्योंकि ये लो ग्रेड एनर्जी है। तो अगर कोई एक ऐसा रिजर्वायर जो कंटिन्यू हीट को सोर्स को एक्सेप्ट करता जाए, कंटिन्यूअस हीट एक्सेप्ट करता जाए विदाउट रेजिंग इट्स टेम्परेचर, ठीक है, चेंज की जगह यहाँ पर एक टर्म है लोअरिंग लिख देना, विदाउट लोअरिंग इट्स टेम्परेचर। अब देखो हमने बात की कि इसका टेम्परेचर तो कम नहीं हो रहा है, सेम चीज़ हमने बात की कि कोई एक ऐसा एलिमेंट होना चाहिए, कोई एक ऐसा रिजर्वायर होना चाहिए जो कंटिन्यूअस हीट को एक्सेप्ट करता रहे, ठीक है। यहाँ पर देखो ये क्या करेगा, कंटिन्यूअस हीट को एक्सेप्ट करते रहेगा, कंटिन्यूअस हीट को एक्सेप्ट करेगा, बट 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 यहां पर लिख लेना without raising its temperature, without raising या फिर इंक्रीजिंग टेम्परेचर। मतलब समझ रहे हो? इसी तरीके से तो हम डैम बोलते हैं कि डैम क्या है, थर्मल एनर्जी की जगह हम क्या बोलते थे कि वाटर को वाटर रिजर्वायर है एक डैम, जिसमें आप बहुत सारा पानी रखते हो, क्यों कंटिन्यूअस पानी देता रहता है, फिर भी उसके पास काफ़ी सारा पानी बचता है, ठीक है। तो सिंक और सोर्स के बारे में समझ गए। सोर्स एक ऐसा सोर्स है जहां से आप एनर्जी ले सकते हो, और सिंक एक ऐसी जगह है जहां पर आप कंटिन्यू एनर्जी दे सकते हो और इसका टेम्परेचर चेंज नहीं होगा। ये बात समझ में आ गई। अब देखो यही चीज़ अगर हमें देखना है तो हम इस तरीके से इसका एक वो बना सकते हैं, फ्री बॉडी डायग्राम टाइप का बना सकते हैं, दैट इज, और यहाँ पर आपकी कोई भी डिवाइस हो सकती है। मान लो मैंने लगा दिया हीट इंजन, जिससे हमें क्या करना है, वर्क डन लेना है, वर्क, ठीक है। अब देखो ये एक सोर्स है जिसका कोई टेम्परेचर होगा, मैंने बोल दिया इसका टेम्परेचर है T higher, T higher temperature पर है ये, और इससे जो हीट आ रही है, सोर्स है भाई साहब वो तो हीट ही देगा, तो इससे जो हीट I that is Q higher, ठीक है, क्यू हायर हीट आ रही है। अब हीट आई, इसने कुछ हीट लेकर के अपना वर्क डन किया होगा, बाकी जो बची हीट होगी उसको क्या किया होगा, किसी ना किसी एक जगह पे छोड़ा होगा, और वो जो जगह थी उसे हमने क्या बोला, सिंक। और जो हीट बाई हायर हीट थी, कुछ वर्क कर लिए तो अब तो हीट हायर बची नहीं ना, वो तो लोअर हो गई, तो अब जो हीट बची है दैट इज क्यू लोअर।
वो हीट अब आपकी क्यू लोअर हो गई है और इसका जो टेम्परेचर है वो क्या होता है, टी लोअर। समझ में आया? यही सारी चीज़ें, ये जो डायग्राम अभी हमने बताया है, ये जो आपका प्रोसेस है, सेम यही प्रोसेस दुनिया जहां में अभी तक चल रहा है, सिर्फ यही प्रोसेस है जो चल रहा है और सारे के सारे एग्जाम्पल्स आपको सिर्फ इसी प्रोसेस से ही मिलने वाले हैं, सारे के सारे एग्जाम्पल्स, इवन वो Kelvin Planck Statement हो, Clausius Statement हो, दुनिया जहां का कुछ भी हो, रेफ्रिजरेशन हो, हीट पंप हो, रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग का पूरा का पूरा सब्जेक्ट ही आपका सिर्फ इसी कॉन्सेप्ट पर बेस्ड है, सिर्फ और सिर्फ इसी कॉन्सेप्ट पे बेस्ड है। यहाँ पर मैंने हीट इंजन लिखा है, यहाँ पर कई बार रेफ्रिजरेशन लिख जाएगा, या फिर यहाँ पर आपका, अम, हीट पंप लिख जाएगा, या फिर यहाँ पर आपका, अ, जितने भी साइकिल्स है ना वो साइकिल्स के नाम लिख करके आ जाएंगे। कोई भी इंजन हो सकता है। क्या करोगे, सोर्स से हीट लोगे, वर्क डन कराओगे और उसके बाद एफिशिएंसी निकाल लोगे, लेकिन जो आपका क्यू एल है वो आपका सिंक में चला जाएगा, क्योंकि एफिशिएंसी, एफिशिएंसी का फॉर्मूला तो आप सभी को पता ही होगा। एफिशिएंसी क्या होती है, एफिशिएंसी का फॉर्मूला याद है, पढ़ा होगा पहले भी। एफिशिएंसी क्या होती है, work output, work output upon heat input, heat input. तो ये जो अब वर्क आउटपुट की अगर मैं बात करूं आपसे, वर्क आउटपुट की अगर मैं बात करूं तो वर्क आउटपुट कितना होगा, देखो क्यू हायर आई थी, क्यू हायर से इसने डब्ल्यू वर्क किया और फिर उसके बाद जो बाकी बचा सामान था वो उसने क्यू लोअर पे भेज दिया। तो मतलब जो वर्क आउटपुट आपका हुआ होगा वो कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं जो क्यू हायर और क्यू लोअर के बीच का डिफरेंस है। फॉर एग्जाम्पल बोलता हूं मैं आपसे कि अगर मान लो मैंने मान लिया कि जो क्यू हायर है वो 100 किलो जूल था, ठीक है, 100 किलो जूल था, इसने कुछ वर्क किया और बाकी बचे हीट को इसने क्यू लोअर से सिंक में भेज दिया और जो क्यू लोअर की वैल्यू थी वो 60 किलो जूल थी। तो क्या आप ये बोल सकते हो कि इसका वर्क डन कितना हुआ होगा? आप बोल लो कि बिल्कुल सर, बिल्कुल बता सकते हैं। 100 किलो जूल हमने दिया था, 60 किलो जूल हमें वापस मिला है, तो बीच में बचा हुआ क्या है, 40 kilo joule, that is Q higher minus Q lower equals to 40 kilo joule की हमें एनर्जी मिली। समझ रहा हूँ? तो ये जो मैंने आप लोगों को प्रोसेस बताई है, इसी प्रोसेस से ही क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, इसी प्रोसेस से ही आपके बाकी के सारी चीज़ें सॉल्व होंगी, ठीक है। तो ये प्रोसेस एक बार याद रखिएगा। चलिए अब इसके बारे में थोड़ा सा, अ, Statements वगैरह लिख लेते हैं जिससे चीज़ें और क्लियर हो जाएंगी। Source, it is a thermal energy reservoir which can supply large amount of without undergoing, ठीक है। अब देखिए इसमें जो चीज़ें मैंने आप लोगों को बताई थी वही सारी चीज़ें बोल दिया कि भाई साहब ये क्या है, सप्लाई कर सकता है large amount of thermal energy, मतलब दे सकता है without changing its temperature, temperature को चेंज करके नहीं, ठीक है। फिर उसके बाद डायग्राम आप लोगों को पता है, सिंक के बारे में लिख लेते हैं, that is sink without changing, okay. तो अगर मैं आप लोगों से ये बोलूं कि यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर आप लोगों से देखा जाए तो जो सिंक है वो सारी की सारी एनर्जी ले सकता है, large amount of thermal energy को ले सकता है, और जो सोर्स है वो large amount of thermal energy दे सकता है। तो क्या ऐसा हो सकता है कि सर हम सोर्स और सिंक को एक साथ लगा दें और इसके टेम्परेचर को चेंज करके दिखा दें? मान लीजिए ये सोर्स है, यहाँ पे कुछ भी नहीं है, यहाँ पर सीधा सीधा सिंक है, ऐसा क्या हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, कोई तकलीफ नहीं है। ये टी हायर होगा, ये टी लोअर होगा, ठीक है। यहाँ से क्यू हायर आ रही है और क्यू हायर ही जा रही है, ठीक है। तो अगर मैंने बोला क्यू हायर आ रही है और क्यू हायर जा रही है, तो कहीं ना कहीं आप लोग देखोगे कि सोर्स से higher large amount of energy आई और वही जो लार्ज अमाउंट ऑफ एनर्जी उसका हमने वर्क भी नहीं किया, चलो वर्क भी नहीं किया, हमने डायरेक्ट सिंक में भेज दिया, तो क्या टेम्परेचर चेंज होगा? नहीं, टेम्परेचर चेंज नहीं होगा। टी लोअर मतलब टी लोअर होगा, चाहे वो इनिशियल हो या फिर टी लोअर का फाइनल हो या फिर सुपर फाइनल हो, कुछ भी हो, ग्रैंड फाइनल हो, उसके बाद भी टी लोअर टी लोअर ही होगा, टी हायर टी हायर ही होगा, ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर हमारा जो फर्स्ट लर्निंग मॉड्यूल था वो हमने अचीव कर लिया है। आइए देखते हैं। Now students we have completed our first learning module, that is to recall the quality of energy. इस एनर्जी के क्वालिटी पे आप लोगों ने हाई ग्रेड एनर्जी और लो ग्रेड एनर्जी के बारे में काफ़ी अच्छे से सीखा, थर्मल एनर्जी रिजर्वायर के बारे में भी सीखा। Okay students, now we are going to start our second learning outcome, that is to recall the following statements of second law of thermodynamics, that is Kelvin Planck statement और Clausius statement. जी हाँ, यहाँ पर आप लोगों के दिमाग में आ रहा होगा कि ये जो दो स्टेटमेंट दिए हुए हैं इन दोनों स्टेटमेंट का क्या यूज़ है, क्यों दो स्टेटमेंट दिए गए, एक ही स्टेटमेंट से आपने Second Law of Thermodynamics को क्यों नहीं यूज़ कर लिया। तो इसके लिए आप लोगों के दिमाग में सबसे पहली चीज़ आप लोगों को मैं ये बताऊंगा कि आप लोगों के दिमाग में सिर्फ यही चलना चाहिए कि हम Second Law of Thermodynamics में क्वालिटी की बात कर रहे हैं, क्वालिटी ऑफ एनर्जी की, और क्वालिटी ऑफ एनर्जी आप हर जगह देख सकते हो, या तो वो वर्क प्रोड्यूसिंग डिवाइस में भी देख सकते हो या फिर वर्क एब्जॉर्बिंग डिवाइस में भी देख सकते हो। बिल्कुल, तो देखो जो कॉन्सेप्ट ऑफ Second Law था वो केल्विन साहब ने भी और क्लॉसियस साहब ने दोनों ने अप्लाई किया था।
But the point is Kelvin साहब ने work producing device that is heat engine के बारे में बात की और Clausius साहब ने किसके बारे में बात की? Clausius साहब ने बात की आपकी work absorbing device that is refrigerator और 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 हीट पंप के बारे में बात की। That is आप घर में बोल सकते हो कि जो आपके घर में फ्रिज है और जो आपके घर में गीजर है, इन दोनों के बारे में किन्होंने बात की थी? Clausius साहब ने बात की थी। और जितनी भी आप गाड़ी देख रहे हो, जितने भी इंजन देख रहे हो, उन सब के बारे में किसने बात कर ली थी? केल्विन साहब ने। तो देखा जाए तो अगर आपको Second Law of Thermodynamics को प्रूव करना है या फिर अगर आपको Second Law of Thermodynamics पूरा बोलना है तो आपको work producing as well as work absorbing दोनों डिवाइसेस को कंसीडर करना पड़ेगा। इसलिए यहाँ पर जो दो स्टेटमेंट है that is Kelvin Planck statement और Clausius Statement, वो क्यों लेकर के आए थे? क्योंकि ये दो अलग अलग स्टेटमेंट है। ऑल्दो कॉन्सेप्ट सेम था, लेकिन ये दो अलग अलग कॉन्सेप्ट मिल करके एक कॉन्सेप्ट बना रहे थे और वो कॉन्सेप्ट पूरे Second Law of Thermodynamics को बेस रख करके बनाया गया था। इसलिए हमने दो स्टेटमेंट रखे हुए थे Second Law of Thermodynamics में, ठीक है। तो ये चीजें आपको समझ में आ गई। तो यही चीजें आपको समझ में जो आई हैं उन्हीं को थोड़ा सा और अच्छे से देखते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं हमारा Second Law of Thermodynamics that is Kelvin Planck statement. Second Law of Thermodynamics. अब Second Law of Thermodynamics क्या है? ये कॉम्बिनेशन है Kelvin Planck statements का और Clausius Statement का, ठीक है। दोनों साइंटिस्ट थे और दोनों ने सेम चीज ही बोली थी। किस तरीके से बोली थी ये चीज मैं आपको बताता हूँ और बहुत ईजी तरीके से आप समझोगे कि हाँ कहीं ना कहीं दोनों ने एक ही चीज बोली थी, लेकिन बोलने का तरीका अलग था और बिल्कुल अलग था। मतलब अगर आपने इन दोनों को एक ही लॉ में नहीं पढ़ा होता तो शायद आप भी इसे अलग अलग ही करते, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोग Kelvin Planck Statement के बारे में जानेंगे। तो हेडिंग डालते हैं, sub heading that is Kelvin Planck. Kelvin साहब ने एक स्टेटमेंट दिया और उसी स्टेटमेंट को ही आगे जाकर के हमने Perpetual Motion Machine 2 बोल दिया गया कि अगर कुछ हो सकता है, अगर ऐसा हुआ तो इसे हम PMM 2 of second kind बोलेंगे या फिर काइंड 2 बोलेंगे, ठीक है। तो अब Kelvin Planck Statement क्या था, क्या बोलना चाह रहे थे केल्विन साहब? केल्विन साहब ये बोलना चाह रहे थे कि it is impossible to construct a cyclic device in which you can use और you can extract energy या फिर you can give work interaction. Uh, मैंने क्या बोला? मैंने बोला कि it is impossible to construct a device, a cyclic device in which you can construct और you can absorb a work interaction by changing heat with single reservoir having a unit temperature और सेम टेम्परेचर, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि एक रिजर्वायर से ही अगर आपका वर्क इंटरेक्शन हो रहा है बिना किसी दूसरे रिजर्वायर के, मतलब आपने क्या किया, आपने एक ही रिजर्वायर से हीट ली और उसी रिजर्वायर से ही आपने काम करा दिया। अगर कुछ ऐसा हो रहा है तो ये करना इम्पॉसिबल है। क्यों? क्योंकि हमने पढ़ा हुआ है, हमने पढ़ी है एक चीज़, और वो चीज़ क्या पढ़ी हुई है कि आप हीट को हंड्रेड परसेंट वर्क में कन्वर्ट नहीं कर सकते। कुछ ना कुछ हीट आपकी सराउंडिंग में ज़रूर जाएगी, कुछ ना कुछ हीट लॉस ज़रूर होगा। तो इन्होंने सिर्फ यही चीज़ बोल दी है जो चीज़ हम अभी आपको बता रहे हैं, that is कि कुछ ना कुछ हीट लॉस जरूर होगा। मतलब ये इम्पॉसिबल है कि आप ऐसा कोई इंजन बना लो जिसमें सिंक की जरूरत ही ना पड़े। कहने का मतलब उनका ये था कि सिंक की जरूरत ना पड़े, सिर्फ सोर्स से एनर्जी आए और उससे आप वर्क डन करके दिखा दो। क्या ऐसा पॉसिबल है?
जी नहीं, ऐसा पॉसिबल नहीं है। इसलिए इसका एक स्टेटमेंट था, देखिए वो स्टेटमेंट लिखता हूँ और उसके बाद जो Perpetual Motion Machine का स्टेटमेंट है उसको भी लिखूंगा साथ में, और दोनों चीज़ें आपको अच्छे से ही समझा दूंगा ताकि आप लोगों को दिमाग में सारी चीज़ें बैठ जाएं, ठीक है। तो सबसे पहले स्टेटमेंट लिखिएगा सी। कहने का मतलब ये है कि it is impossible for a heat engine to produce a net work in a complete cycle if it exchanges heat only with bodies at a single fixed temperature. अब ये जो बात कहना चाह रहा है वो ये चीज़ कहने चाह रहे हैं केल्विन साहब कि आप अगर कोई भी हीट इंजन बना रहे हो तो यहाँ पर देखो लिखा हुआ है bodies at a single fixed temperature, मतलब चार बॉडीज़ हैं, चारों का सेम टेम्परेचर है, तो आप कह सकते हो कि भाई बात तो एक ही है, मतलब चार बॉडीज़ नहीं वो एक ही बॉडी है, ठीक है। तो अगर किसी एक फिक्स्ड बॉडी से टेम्परेचर आपका आ रहा है तो आपके दिमाग में सबसे पहली चीज़ यही आएगी कि क्या ऐसा हो सकता है, मतलब अगर मैं इसका, अ, डायग्राम बनाना चाहूँ, फ्री बॉडी डायग्राम, तो क्या मैं ऐसा बोल फायर, अगर कुछ ऐसा हुआ, अगर कुछ ऐसा हुआ तो जो Q हायर की वैल्यू है that will be equals to W D and which is impossible. और अगर ये चीज़ इम्पॉसिबल है तो ये चीज़ आपके दिमाग में आ गई कि हाँ सर ऐसा तो नहीं हो सकता क्योंकि कुछ ना कुछ हीट तो जाएगी। यहाँ पर मैं सोर्स लिख देता हूँ, सोर्स, ठीक है। तो ऐसा तो हो नहीं सकता। प्रैक्टिकली क्या पॉसिबल है, प्रैक्टिकली जो पॉसिबल है वो भी देख लेते हैं। तो देखो ये जो डेफिनेशन है ये Kelvin Planck Statement है, ठीक है, और इसी स्टेटमेंट को थोड़ा सा और चेंज किया गया, थोड़ा सा और चेंज करूंगा मैं अभी, अभी ही आपको चेंज करके दिखाऊंगा और उसमें आपको एक छोटी सी चीज़ और बताऊंगा, और वो चीज़ जो अभी आपको बताने वाला हूँ वो भी अभी आपको अभी ही दिखा दूंगा कि क्या होती है, ठीक है। तो आइए एक चीज़ और लिख लीजिए इसी के बारे में, सेम स्टेटमेंट को हम किसी और तरीके से कैसे दिखा सकते हैं वो भी बता देता हूँ। जो चीज़ मैंने लिखी है उसको आप थोड़ा सा समझ पाए। वो कहने की बात ये थी कि it is impossible to develop a cyclic device which produces net work output by exchanging energy with a single reservoir. कहने का मतलब कि आप सिर्फ एक ही एनर्जी से नहीं कर सकते। मतलब अगर मैं इसको अच्छे से दिखाना चाहूँ तो मैं ऐसा बोल सकता हूँ कि यहाँ से क्या आ रही है, मान लिया ये क्या है, टी वन है, आपकी एक क्यू हायर वो आई, यहाँ पे हीट इंजन जिससे आप वर्क करा रहे हो, और यहाँ पर जो आपकी क्यू लोअर है वो जा रही है और उसकी वैल्यू क्या है। ऐसा करना इम्पॉसिबल, ऐसा हो ही।
ऐसा करना क्या है, इम्पॉसिबल है, ऐसा हो ही नहीं सकता। अब देखो ये जो चीज़ अभी हीट इंजन के लिए बात हो रही है, ठीक है। अब मैंने आप लोगों को केल्विन साहब के बारे में ये बताया था कि रेफ्रिजरेटर और किसकी बात हो रही थी, Clausius साहब की बात हो रही थी। Clausius statement of second law of thermodynamics. Clausius statement क्या था, क्या बोलना चाह रहे थे? देखो जो चीज़ है वो चीज़ ये है कि Clausius Statement सबसे पहली चीज़ इसमें आई थी कि वो बात करना चाह रहे थे आपका वर्क एब्जॉर्बिंग में। मतलब दो डिफरेंस आप लोग हमेशा याद रखना। केल्विन साहब ने किसमें बात की थी, heat engine that is work producing में, और जो Clausius साहब थे उन्होंने बात की थी किसमें, वर्क एब्जॉर्बिंग में बात की थी, ठीक है। तो अब वो जो वर्क एब्जॉर्बिंग में बात कर रहे हैं उसके बारे में भी आपको बताता हूँ। वो कहना क्या चाह रहे थे, वो कहना चाह रहे थे कि प्रैक्टिकल एग्जाम्पल, मान लो आपके पास एक चाय का कप है, ठीक है। अब वो कप है, वो कप रखा हुआ है और वो ठंडा हो रहा है, वो ठंडा हो रहा है प्रॉपर, ठीक है। वो कितना ठंडा होगा, वो आपका कप उतना ही ठंडा हो जाएगा, उसकी चाय जो है वो उतनी ठंडी होगी जितना ठंडा आपका एटमॉस्फेयर है। एटमॉस्फेयर से ही जैसे ही वो इक्विलिब्रियम में आएगा, that is thermal equilibrium जिसके बारे में हम बात कर चुके हैं, वो टेम्परेचर चेंज नहीं होगा। अब अगर आपको उससे ज़्यादा उसका टेम्परेचर चेंज करना है, अगर आपको उससे ज़्यादा टेम्परेचर चेंज करना है तो फिर आपको क्या करना पड़ेगा, कुछ ना कुछ उसमें वर्क करना पड़ेगा, उससे हीट एक्सट्रैक्ट करनी पड़ेगी। एक्सट्रैक्ट करने के लिए भी आपको वर्क डन करना पड़ेगा। या फिर अगर आप उसको रखो और उससे बोलो, फॉर एग्जांपल देखो आपको इस तरीके से बातों से नहीं, आपको डायग्राम बना करके दिखाता हूँ कि किस तरीके से क्या हो रहा होगा। हम्म, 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 हम्म। मान लो ये आपका एक चाय का कप है, ठीक है, ये आपका चाय का कप है जिसमें बढ़िया अच्छी भरी है, और इस चाय का टेम्परेचर, इस चाय का टेम्परेचर मान लो अभी इनिशियली 100 डिग्री से 100 डिग्री सेंटीग्रेड है, और जो बाहर का टेम्परेचर है वो कितना है, 30 डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। अब देखो ये क्या है, ये रिजर्वायर है, इसका टेम्परेचर नहीं बढ़ेगा, इसका टेम्परेचर नहीं बढ़ेगा, ये रिजर्वायर है, ये सारी हीट खाता रहेगा, खाता रहेगा, खाता रहेगा। एक टाइम ऐसा आएगा जब आपकी चाय की प्याली का भी कप का टेम्परेचर 30 डिग्री। अब ये दोनों थर्मल इक्विलिब्रियम में आ गए, ये दोनों जब थर्मल इक्विलिब्रियम में आ जाएँगे, ये दोनों जब थर्मल इक्विलिब्रियम में आ जाएँगे, फिर क्या इसका टेम्परेचर 30 डिग्री से कम होगा? नहीं होगा, इसका टेम्परेचर 30 डिग्री से कम नहीं होगा। अब आपने कहा नहीं नहीं नहीं, हमको तो अब कोल्ड टी पीनी है, बिल्कुल ठंडी हो जानी चाहिए, चिल्ड चाय होनी चाहिए, तो क्या ये ऐसे ही नॉर्मली हो सकता है? बिल्कुल नहीं हो सकता। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसके लिए आपको कुछ ना कुछ वर्क डन करना पड़ेगा। जब आप वर्क डन करोगे, इसमें वर्क डन करोगे तब जाकर के इसका टेम्परेचर ठंडा होगा, और ठंडा होने के बाद हो सकता है शायद वो एक डिग्री सेंटीग्रेड का बन जाए, लेकिन कहीं ना कहीं आपको वर्क डन ज़रूर करना पड़ेगा। अगर आपने वर्क डन नहीं किया तो ये थर्मल इक्विलिब्रियम में आ जाएगी, लेकिन चेंज नहीं होगा। सेम चीज़ अगर मैं आपसे बोलूँ, फॉर एग्जाम्पल अब ये थर्टी डिग्री सेंटीग्रेड की ही है, ठीक है, और अब मैंने इनसे बोला कि नहीं यार ये तो नॉर्मल चाय रखी हुई है, <coughs> मैं चाहता हूँ ये चाय गर्म हो जाए, तो बस मैंने चाहा कि ये चाय गर्म हो जाए, अपने आप ही ये गर्म हो जाएगी। क्या अपने आप गर्म हो सकती है? नहीं। क्यों? क्योंकि उसने थर्मल इक्विलिब्रियम की स्टेट को जनरेट कर लिया, उसने स्टेबल अपनी कंडीशन बना लिया, वो थर्मल इक्विलिब्रियम में है, अब उसको कोई ज़रूरत नहीं है टेम्परेचर चेंज करने की। लेकिन हमारा जो डिजायर्ड इफेक्ट है, हमारी जो दिल की तमन्ना, हमारी जो चाहत है, वो चाहत ये है कि हम इसको तीस डिग्री को वापस से हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड बना दें, ताकि हमें चाय पीने में अच्छा लगे, ताकि हम गर्मा गर्म चाय पी सकें। और इसी गर्मा गर्म चाय के लिए आपको फिर से क्या करना पड़ेगा, आपको वर्क डन करना पड़ेगा। और जब आप वर्क डन करोगे तब जाकर के आपका टेम्परेचर बढ़ेगा। तो जो हमारे Clausius साहब थे, इन्होंने सिर्फ यही चीज़ बोली थी कि ये, ये बात इम्पॉसिबल है कि अगर कोई भी स्टेट, अगर कोई भी सब्सटेंस थर्मल इक्विलिब्रियम में आ जाता है तो फिर आप उसे हीट एक्सट्रैक्ट नहीं कर सकते या फिर उसमें आप हीट ऐड नहीं कर सकते बिना किसी एक्सटर्नल वर्क डन के। अगर आपने कोई वर्क डन किया तब तो आप कर लोगे, लेकिन अगर आप चाहो कि नहीं ये जो आपका चाय का कप है वो ऐसे ही रखे रखे बिल्कुल ठंडा हो जाए या फिर रखे रखे बिल्कुल गर्म हो जाए, ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता। ऑल्दो ये सारी बातें हमें पता है, ऐसा नहीं हो सकता, लेकिन ये बात Clausius साहब ने बोल दी थी और इसीलिए उनकी बात मानी गई और उनकी बातों को अच्छे से दिमाग में रखा गया कि हाँ अगर इन्होंने बोला है तो सही ही बोला होगा और चीज़ें किस तरीके से करनी है वो भी उन्होंने बताया। ठीक है, तो आप समझिएगा जो चीज़ें मैंने आपको बताई हैं उन्हीं चीज़ों को मैं जो लिखने वाला हूँ उसी को समझिएगा। लिखिएगा इट इज़ इम्पॉसिबल। सी मैंने क्या लिखा है, मैंने लिखा है it is impossible to develop a device operating on a cycle which transfer heat from lower temperature to higher temperature. कहने का मतलब समझ रहे हो आप कि मतलब अब जो है आ, बिल्कुल ठंडा सा है, बिल्कुल लोअर टेम्परेचर पे, उससे हायर टेम्परेचर पे अगर भेजना है, देखो फिनोमेना क्या होता है, हायर टेम्परेचर से लोअर टेम्परेचर पे हीट अपने आप आती है, लेकिन ये क्या लोअर से हायर पे भेजना है तो आप क्या कर सकते हो, आपको क्या करना पड़ेगा, operating lower temperature to higher temperature without any energy input. अब एनर्जी क्या हो सकती है, हीट एनर्जी भी हो सकती है, वर्क एनर्जी भी हो सकती है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन बिना किसी एनर्जी इनपुट के आप लोअर टेम्परेचर से हाई टेम्परेचर में अपनी हीट नहीं भेज सकते, ये इम्पॉसिबल है। ठीक है, ये बात Clausius साहब ने बोली थी। तो आपने दो चीज़ें फील की, Clausius साहब ने वर्क एब्जॉर्बिंग के बारे में बोला है, और, और, और अगर आपसे बोला जाए हम्म, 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 आ, केल्विन साहब के लिए, तो केल्विन साहब ने वर्क प्रोड्यूसिंग के लिए बोला है। देखो इसका एग्जाम्पल देखा हूँ आप लोगों को, जो चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई हैं वही चीज़ें आपको समझाता हूँ। इन्होंने कहा कि ये है टी हायर लोअर, वो कहने की कोशिश ये कर रहे हैं कि अगर मैं यहाँ से क्यू लोअर निकालूं और यहाँ पर क्यू हायर जाए और ऐसा हो, तो एक बात बहुत अच्छे से समझ लेना कि ये ऐसा होना इम्पॉसिबल है, क्यों? क्योंकि नो वर्क डन।
no work done, ठीक है, ये बात याद रखिएगा। तो मतलब कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो अगर आपने कोई भी वर्क डन नहीं किया, कोई भी एनर्जी इनपुट नहीं किया, तो क्यू एल से आप हीट और नहीं निकाल सकते, मतलब सिंक से आप हीट निकाल करके सोर्स में नहीं डाल सकते, ऐसा इम्पॉसिबल है, ऐसा नहीं हो सकता। ये चीज़ बोली थी क्लॉसियस साहब ने। तो फिर क्या हो सकता है, उन्होंने बोला बिल्कुल सिंपल सी चीज़ है, क्या हो सकता है वो चीज़ मैं अभी आप लोगों को बता देता हूँ। और वो ऐसा हो सकता है, वो ऐसा हो सकता है कि आपका टी हायर हो, यहाँ से आपका जो साइक्लिक डिवाइस है, मान लिया रेफ्रिजरेटर या फिर हीट पंप, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। मान लो हीट पंप ही लिखेंगे, रेफ्रिजरेटर भी मत लिखेंगे, जब हम एग्जांपल दे रहे हैं तो पूरा अच्छा एग्जांपल देते हैं, हीट पंप लिखेंगे। और हीट पंप से हम्म अगर मैं हीट पंप लिखूंगा तो उसमें जो मेरा डिजायर्ड इफेक्ट है वो क्या हो जाएगा, पानी को गर्म करने का हो जाएगा, ठीक है। तो ठंडे वाले पानी से और हीट जो है उसको गर्म करना है, तो उसमें भी तो आपको वर्क देना होगा। तो बिल्कुल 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 जा रहे हैं हम, और इसको अगर मैं लिखूंगा तो इसमें मैं क्या करूँगा कि लोअर लिखूंगा, और यहाँ से क्या है क्यू लोअर, मतलब कोई एक ऐसा जगह है जहाँ पर टेम्परेचर कम था और उससे हमें क्या करना है, क्यू हायर जाना है, और उसके लिए हमें क्या करना करना पड़ेगा, वर्क डन करना पड़ेगा। और यही है वो वर्क डन जो इसे पॉसिबल करता है, इम्पॉसिबल से पॉसिबल करता है। यहाँ पर ये चीज़ इम्पॉसिबल है, ये जो वर्क है ये इम्पॉसिबल है, ऐसा हो ही नहीं सकता, ये इम्पॉसिबल है, ऐसा कभी नहीं हो सकता, लेकिन ऐसा हो सकता है। क्यों? क्योंकि वर्क डन कर दिया ना। अब ये वर्क डन किस तरीके का है ये मुझे नहीं पता, ये इलेक्ट्रिकल वर्क डन हो सकता है, ये शाफ्ट वर्क डन हो सकता है, ये कोई भी वर्क डन हो सकता है, ठीक है। लेकिन क्या करेगा, ये लोअर टेम्परेचर से हीट और निकालेगा और हायर टेम्परेचर में हीट भेज देगा, ये काम करेगा क्लॉसियस साहब का ये डिवाइस, ये साइक्लिक डिवाइस, ठीक है। ये चीज़ क्लॉसियस साहब ने बताई थी। तो अगर आप थोड़ा सा फील कर पाओ तो लिखना the combination of combination of Kelvin Planck statement and Clausius statement, the combination of Kelvin Planck statement and Clausius statement will be, या फिर लिख सकते हो statement is known as, will be क्या, is known as, known as second law of अगर मैं केल्विन प्लांक साहब, अ, केल्विन प्लांक साहब की बात करूं तो वहां पर हमने क्या निकाला था, एफिशिएंसी निकाली थी। अगर मैं क्लॉसियस साहब की बात करता हूं तो यहां पर हम क्या निकालते हैं, सीओपी निकालते हैं। क्या निकालते हैं, सीओपी, ठीक है, that is coefficient of performance, that is coefficient of performance. और कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस क्या होती है, that is desired effect upon heat input, है ना। अगर हीट इनपुट कर दिया तो फिर गलत हो जाएगा। आपको क्या करना है, desired effect upon work input, आप कितना काम करते हो और उससे आपको कितना डिजायर्ड इफेक्ट मिला है, that is coefficient of performance, ठीक है। इनके बारे में आप लोगों को और बताऊंगा जब भी मैं कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस का टॉपिक ही स्टार्ट करूंगा, क्योंकि उसमें मुझे बहुत सारे रिलेशंस और बहुत सारी चीज़ें बतानी है। तो सबसे पहली चीज़ आपके दिमाग में यही आनी चाहिए कि कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस किससे एसोसिएटेड है, वो है Clausius Statement से। और अगर मैं एफिशिएंसी की बात करूं तो किसी भी हीट इंजन से जो आप है एसोसिएट कर सकते हो। या फिर एक चीज़ आप बहुत अच्छे से और समझ लेना, जितनी भी वर्क प्रोड्यूसिंग डिवाइसेज हैं, लिख लो, जितनी भी वर्क प्रोड्यूसिंग डिवाइसेज हैं, जितनी भी क्या है वर्क प्रोड्यूसिंग डिवाइसेज हैं, और वर्क प्रोड्यूसिंग डिवाइसेज आपका जो यूज करती हैं वो यूज करती हैं एफिशिएंसी, एफिशिएंसी, ठीक है। और अगर मैं आपसे बोलूं work absorbing devices, work absorbing devices, जो, जो वर्क एब्जॉर्बिंग डिवाइसेस हैं वो क्या यूज करती हैं, सीओपी, ठीक है। दोनों सेम भाई भाई हैं, इनके बारे में अभी मैं आप लोगों को बताऊंगा, बट आपके दिमाग में सबसे पहली चीज़ आनी चाहिए केल्विन स्टेटमेंट क्या है। वो एक ऐसी स्टेटमेंट है जिसमें हम एक ऐसा हीट इंजन नहीं बना सकते जो वर्क प्रोड्यूस करे कंटिन्यूअस, जिससे सिर्फ एक ही सिंगल वायर से एनर्जी लेकर के। और Clausius Statement ये कहते हैं कि आप किसी भी ठंडी चीज़ से इतने हीट और नहीं निकाल सकते अगर आप उसमें कुछ वर्क ना करना चाहो। अगर क्लॉसियस साहब का स्टेटमेंट देना हो तो मैं हीट पंप और रेफ्रिजरेटर को लूंगा, और अगर केल्विन साहब का स्टेटमेंट देना हो तो मैं किसी भी हीट इंजन को ले लूंगा, वो दोनों के दोनों काम सेम होंगे, ठीक है। तो गाइज यहाँ पर हमारा जो सेकंड और थर्ड लर्निंग आउटकम था वो कंप्लीट होता है। तो आइए देखते हैं। Now guys, we have completed our second learning outcome, that is Kelvin Planck statement and Clausius statement, and as well as we have also completed our third learning outcome, that is perpetual motion machine of second kind, जिसमें हमने बात की थी Kelvin Planck statement की, जिसमें उन्होंने कहा था कि it is impossible to construct a device which can only, uh, which can, uh, produce continuous work by exchanging heat only with single reservoir, ठीक है। तो ऐसा नहीं हो सकता। तो ये था perpetual motion machine of second kind का।